Hello friends, welcome to Kittu dream house. Friends, आप देख रहे हो ये साग कितना अच्छा लग रहा है ना। आपके सामने मैंने इसे ग्रो किया था और आपके सामने मैंने ये थर्माकोल के बॉक्स गहरे किए थे। आप देख सकते हैं मूली, चने का साग, मेथी का साग कितना अच्छा हो रखा है। आज मैं इसे हार्वेस्ट करने वाली हूँ और इसे मैं कई बार हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स जब हम इसे हार्वेस्ट करते हैं। लग रहा है ना एकदम से ये क्यारी के जैसा और ऐसा लग रहा है जैसे मैं खेत में से ये हार्वेस्ट कर रही हूँ। चने और मेथी, मूली के लीफ और मूलियाँ इसमें बन रही हैं। बट मैं इसे बोला था ना मैंने कि मुझे लीफ ही ज़्यादा चाहिए, पर सेवनटीन इंचेस का गहरा है ये, इसमें मूली भी अच्छे से हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए ये टमाटर का प्लांट भी अपने आप ही ग्रो हुआ। जो हम किचन वेस्ट डालते हैं उससे, उसमें जो टमाटर वगैरह के सीड डले होते हैं। तो देखिए यहाँ पे किट्टू मेरी हेल्प करा रही है। और ये वही इन्वर्टर की बैटरी का बॉक्स है गत्ते का, जिसमें मैंने ये ग्रो की थी। देखिए मूलियाँ के कितनी ज़बरदस्त इसके लीफ हो रहे हैं और मूली भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तभी मैं सारे लीफ हार्वेस्ट कर रही हूँ क्योंकि दो चार दिन में मैं इसकी मूलियाँ हार्वेस्ट कर लूँगी। और इसमें देखिए गोभी भी कितनी अच्छी हो रखी, जो मैंने आपके साथ शेयर की थी, मैंने कैसे लगाई थी, गोभी भी अच्छी हो रही है। बीच वाली जो बल्कि पर्पल वाली लगाई थी ना मैंने बंद गोभी, वो वाली अभी कमज़ोर है। और यहाँ से देखिए ये आटे का टेन के जी के आटे का पॉली बैग है उसमें से, और ये क्यारी में से जो मैं ये प्याज की भूखें हार्वेस्ट कर रही हूँ, ये तो बहुत बार मैं हार्वेस्ट कर चुकी हूँ और बहुत जल्दी ये होती हैं, बहुत जल्दी ग्रो हो जाती हैं। प्याज देखिए मैंने ऐसी ख़राब रख दिए थे। और यहाँ पे बीच बीच में ये पालक है लगी हुई, पालक भी मैं बार बार हार्वेस्ट करती हूँ। और फ्रेंड्स देखिए टब भर गया मेरे पास। और यहाँ पे भी देखिए ये जो ग्रो बैग में मैंने मूलियाँ लगा रखी हैं, फाड़ भी ली मैंने कई बार। और यहाँ पे गोभी के भी मैं दो चार लीफ ले लेती हूँ, गोभी के प्लांट के। और देखिए कितने ज़बरदस्त लीफ हैं, एकदम से काफ़ी सॉफ्ट सॉफ्ट है। मैं पहले भी बता बता चुकी हूँ आपको इसके बारे में कि ये मूली के लीफ जो है बहुत सॉफ्ट हैं, एकदम पालक के जैसे। और ये वाली भी मैं हार्वेस्ट कर लेती हूँ, इसको तो मैं मूली को भी फाड़ लेती हूँ, काफ़ी बड़ी हो रखी है। देखिए मैं इसे कैसे फाड़ती हूँ, ये देखिए, ये देखिए कितनी अच्छी हो रखी है ये मूली। देखिए कितनी थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी सी हो गई है, बट बहुत अच्छी है। और यहाँ पे देखिए ये सर्फ का पैकेट है, टेन के जी के सर्फ का पैकेट है, इसमें भी मूली अच्छी हो रखी। पहले मैं लीफ इसके हार्वेस्ट कर लेती हूँ। तो देखिए टब भर के मेरे पास साग भी हो गया और मैंने टू मूलियाँ हार्वेस्ट कर ली। देखिए कितने अच्छे से हम इनमें मूली ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए टू मूली मैंने हार्वेस्ट कर लिया है। मेरी जो बड़े वाली बेटी है बोल रही थी मासी मूलियाँ लेके आना, मुझे परांठी खानी है। और मूली मैं जब देखती हूँ एक दो तो फाड़ी लेती हूँ, क्योंकि बड़े वाली बेटी को मूली की परांठी पसंद है, किट्टू नहीं खाती। और मैं तो ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है थोड़े से लीफ ले जाती हूँ ऊपर से और बस मक्की की रोटी में डालती हूँ किट्टू को, और मुझे वो ही ज़्यादा पसंद है। तो देखिए मैं यहाँ पे वॉश कर लूँगी। ये टू बाल्टी जो है मैंने रखी हुई है साग सब्जी को वॉश करने के लिए, और टू बाल्टी मैंने यहाँ पे रखी हुई है जो मैं गार्डन में वाटरिंग वगैरह करती हूँ। और ये देखिए जो पानी हमारे पास है बचेगा ये, जिसमें हम ये साग वॉश कर रहे हैं, ये ही पानी हमने अपनी गार्डन में डाल देना है। और ये क्या होता है, इसमें पानी भी हमारा बच जाता है और काफ़ी अच्छे से, चाहे मैं कितनी बार इसको वॉश कर लूँ, ऊपर ही इसका गंद होएगा, नीचे नहीं पड़ेगा। नीचे जब हम किचन में कुछ करते हैं तब बहुत ज़्यादा गंदा सा हो जाता है। इसलिए देखिए मैं यहीं पे इसे वॉश कर रही हूँ और यहाँ पे काफ़ी अच्छी सफाई कर रखी है। पहले यहाँ पे पानी खुला रह गया था, यहाँ पे सारा गिल्ला हो रखा है, वॉश हो गया है सारा जो है लेंटर यहाँ पे, तब मैं यहाँ पे वॉश कर रही हूँ ये साग। ये देखिए इसको फिर से इस पानी में मैं धोती हूँ और ऐसे ही दो तीन बार जब हम पानी में धोएंगे, इसी पानी को मैं फिर अपनी गार्डन में जितने भी प्लांट्स लगे हुए हैं उन सब में डाल देंगे। एक तो हमारा पानी बच गया है और एक हमने साग भी काफ़ी सफाई से अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये साग ऑर्गेनिक है। देखिए किट्टू कहती मम्मा आप सैड हो जो मुझे वॉश करने दो। तो देखिए छोटे छोटे नन्हे नन्हे हाथों के साथ ये कर रही है, काम करती है, किचन में भी करती है। आजकल ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है, कभी कहेगी मम्मा मैं सेमियाँ बना लूँ, मैगी बना लूँ, या फिर चाय कॉफ़ी वगैरह बना लेती है। नन्हे नन्हे हाथों से काफ़ी अच्छा काम कर लेती है। अप्रैल में ट्वेल्व ईयर्स की हो जाएगी। किट्टू मेरी बहुत हेल्प कराती है, गार्डन में भी किचन में भी, बहुत गुड गर्ल है। और मुझे लगता है कि मेरे मरने के बाद ये संभालेगी मेरी गार्डन को। <laughs> देखिए कितने अच्छे लगती है ना जब छोटा बच्चा काम कर रहा होता है। तो देखिए वैसे तो मैं देखती हूँ कितने पेरेंट्स परेशान होते हैं बच्चों से कि कुछ करती नहीं। देखिए पानी कितना साफ़ है इसका, मैंने थ्री पानी में इसे अच्छे से वॉश कर लिया। अब मैं ये मूलियाँ अच्छे से वॉश कर लेती हूँ। पहले मैंने एक बार वॉश कर दिया था इनको, दूसरी बार और वॉश कर रही हूँ। तो देखिए मेरे पास ये टू मूली हो गई हैं। परांठी भी बन जाएंगी इनकी, टू परांठी बन जाएंगी। बड़े वाली बेटी की दो दिन खाएगी वो, नाश्ते में परांठी ही खाती है। एक आज खाएगी, सुबह खाएगी, एक उससे अगली सुबह खाएगी। तो हम मूलियाँ भी ऐसे ही अपनी गार्डन में लगा सकते हैं, पॉलीथीन वगैरह में, कहीं भी पॉली बैग वगैरह में। तो देखिए कितनी मस्त सी टू मूली है और ये साग भी टब भर गया है। यहाँ पे देखिए ये मैंने दीवार पे रखा हुआ, ये मैंने कंबल से बनाया हुआ लॉन्ग पॉट है, क्यारी टाइप का, और काफ़ी अच्छा मैंने इसको फट्टे पे इसका सांचा सा बनाया था। फट्टे के ऊपर जैसे उसको डाल दिया था मैंने, जो कंबल का टुकड़ा था और उससे बनाया था। तो देखिए यहाँ से मैंने पालक हार्वेस्ट कर ली है, लगभग एक गुच्छी के बराबर पालक होगी मेरे पास और लीफ होगी मूली के। और ये जो पानी आप देख रहे हैं ये इसमें मैंने लहसुन की एक मुट्ठी छिलके सहित इसमें डाली थी और वन वीक हो गया लगभग इसे इसमें डले हुए। ये मैं खुराक देने जा रही हूँ अपने इस थर्माकोल के बॉक्स में जो लगी हुई हैं पालक, सॉरी मूली और चना मेथी, उसको ये खुराक दूंगी मैं इसकी।
और ऊपर भी मैंने लगा रखे हैं, काफ़ी अच्छे ग्रोथ होगी उनकी भी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी अपडेट दूंगी ऊपर वाले की। और ये तो पाँच छः दिन में ही काफ़ी अच्छे इसके लीफ हो जाएंगे। ये लगा लो कि वन वीक में इसे फिर से मैं हार्वेस्ट कर लूँगी। मैं ये खुराक दे रही हूँ इसमें, देखिए कोई कीड़ा नहीं लगेगा और काफ़ी अच्छे से एकदम से ये ऊपर को होएंगे। जो भी चने का साग या मेथी जो मूली के लीफ हैं एकदम से ऊपर को होएंगे। और जो मैंने मूली के लीफ लिए हैं उनको कुछ इतना ज़्यादा असर भी नहीं होगा, बढ़ेंगी वो मूलियाँ मिट्टी में, क्योंकि काफ़ी गहरा हो रखा है ये थर्माकोल का बॉक्स। देखिए एक टमाटर ये है, एक प्लांट ये है टमाटर का, इसमें टू प्लांट टमाटर के हैं और टू थ्री इसमें मिर्ची के प्लांट है दीवार की साइड, और एक प्लांट ये है। और ये ऐसी देखिए मैंने आपको दिखाया था, इसकी भी मैंने आपको वीडियो शॉर्ट डाली थी कि मैंने धनिया कैसे ग्रो किया। इसमें से भी मैं हर रोज़ आज इसमें से, आज नेक्स्ट डे दूसरी बॉटल में से। और ये देखिए मैंने साग बना लिया है, आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कितना अच्छा कढ़ाई भर के साग बन गया है मेरा, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको साग कैसा लगा। और अगर किसी भी तरह का कोई डाउट हो मुझे बेझिझक अपनी समझ के पूछ सकते हैं। तो देखिए मैंने कढ़ाई भर के साग भी छौंक भी लिया है और टू मूली भी मैंने हार्वेस्ट कर ली।